टीम इंडिया के स्टार बल्लेबाज विराट कोहली फिलहाल क्रिकेट से मिले ब्रेक का जमकर लुट्फ उठा रही हैं। इसी कड़ी में शनिवार को विराट कोहली अपनी वाइफ अनुषका शर्मा के साथ मड़ आईलेंड में एक प्रोजेक्ट की शूटिंग के बाद स्कूटी की सवारी करते हुए देखे गए। विरुषका ने अपनी यात्रा के दोरान सडक सुरक्षा नियोमों का बखूबी पालन किया और दोनों हेलमेट पहने दिखाई दिये। वाइरल हो रही तस्वीरों में विराट कोहली और अनुषका शर्मा काले रंग की हेलमेट पहने हुए हैं। जहां कोहली स्कूटी राइट कर रही हैं, वहीं अनुषका शर्मा उनके पीछे बैठी हैं। अनुषका पूरी तरह से ब्लैक आउटफिट में नजर आ रही हैं। वहीं किंग कोहली ने वाइट स्नीकर्स के साथ हरे रंग की शर्ट और काली जीन्स पहना हुआ था। विराट कोहली फिलहाल अपने करियर के खराब दोर से गुजर रही हैं। और उन्हें शतक बनाए हुए हजार दिन हो चुके हैं। विराट कोहली का आखरी इंटरनेशन शतक 23 नवंबर 2019 को आया था। तब उन्होंने बांगलादेश के खिलाफ पोलकाता टेस्ट मैच के दूसरे दिन 136 रन बनाए थे। यहां इंटरनेशन लेवल पर कोहली का सतरवा शतक रहा था। पिछले दो से तीन सालों में विराट कोहली के आउट होने का पैटरन काफी समान रहा है। कोहली कई मौकों पर आफ स्टम से बाहर जाती गेल पर चलते बने हैं। खास कर कवर ड्राइव खेलना तो उन्हें काफी भारी पड़ा है। विराट कोहली ने ऐसे शॉट्स पर धेरो रन बनाए हैं। लेकिन जब फॉर्म खराब हो तो खिलाडी से गलतियां हो ही जाती है। विराट कोहली को वेस्ट इंडीज दौरे के लिए आराम दिया गया था। साथ ही मौजूदा जिंबाववे दौरे पर भी वह तीन का पार्ट नहीं है। अब कोहली सीधे एशिया कप के जरिये टीन में एंट्री मारेंगे। एशिया कप इस महीने की 27 तारीक से शुरू हो रहा है और वह ग्यारा सिटमबर तक जारी रहेगा। भारत को उस टूर्नामेंट में अपना पहला मैच पाकिस्तान से खेलना है। अब करेंगे।